नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas GK GS में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आपका कल SSC CHSL का आपका आंसर की है जो कि आपको जारी कर दिया गया था, ठीक है। तो आंसर की जो लोग नहीं देखे होंगे तो आप लोग जरूर से ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और जो लोग देख लिए हैं अपना अपना नंबर को कमेंट में कीजिएगा, ठीक है। तो आंसर की जब से जारी हुआ है तब से लेकर आप लोगों ने बहुत सारे मैसेज किए, मैसेज से इनबॉक्स भर दिए, जिसका पॉसिबल हो सका मैंने उसको रिप्लाई भी किया, ठीक है, कि आखिरकार मेरा इतना नंबर है, क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा या टायर टू के लिए मैं क्वालिफाई हो पाऊँगा या हो पाऊँगी कि नहीं, ठीक है। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो ही इसके बारे में बना दिया जाए ताकि आप लोग को पता चल सके कि आप लोग का कितना नंबर पर टायर टू में सिलेक्शन होना है, एक एवरेज, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उन्हीं सभी बिंदु पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर सब्सक्राइब कर लिए हैं तो SSC CHSL से जुड़े हर अपडेट के लिए चैनल को नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि जो कट ऑफ जो डिपेंड करता है, ठीक है, कट ऑफ किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है पहले आपको वो बात मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो कट ऑफ डिपेंड करता है पहला तो आपका वैकेंसी के ऊपर कि आपका वैकेंसी कितना है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा चीज़ है कि अटेंडेंस आपको कितना, मतलब इस एग्जाम में कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, यानी कि अटेंडेंस कितना था। इसके बाद आपको डिफ़िकल्टी लेवल के डिफ़िकल्टी लेवल इस एग्ज़ाम का क्या था, और सबसे लास्ट जो है आपका नॉर्मलाइजेशन है कि आपका कौन से शिफ्ट में एग्जाम था, इजी शिफ्ट में था या हार्ड शिफ्ट में था, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं टेस्ट बुक पर चल रहे FUTURE OFFICER SALE के बारे में। इस सेल के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेस्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो आपको मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में ये मिलने वाला है। साथ में कूपन कोड अगर आप APG यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा, और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको यहाँ पर फुल रिफंड भी मिल जाएगा, ठीक है। टेस्ट बुक की बात करते हैं तो टेस्ट बुक पर साढ़े आठ सौ प्लस एग्जामों का अस्सी हज़ार प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ सत्रह हज़ार प्लस पी वाई पीज, ठीक है। आपको मात्र मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में इसका एक्सेस मिलता है, ठीक है। यहाँ पर आपको सभी एग्जामों का, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, बैंक का तैयारी कर रहे हो, रेलवे का तैयारी कर रहे हो, या आप स्टेट लेवल का कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जामों का मॉक टेस्ट, जैसा कि आपका एग्जाम में प्रश्न आते हैं उस लेवल के मॉक टेस्ट मिलेंगे, और विभिन्न एग्जामों के पी वाई पी यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर जो आप लोग मॉक टेस्ट वगैरह देते हैं उससे क्वेश्चन भी डायरेक्ट हूबहू आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। जैसा कि हम एक एग्जाम्पल आपका SSC CGL का लेते हैं, ठीक है। ये दोस्तों आपका कुछ SSC CGL का कुछ है जो कि आपको मॉक यहाँ पर आप लोग जो दिए होंगे, जो जानते होंगे, दो तेईस में ये क्वेश्चन आपको सेम टू सेम लड़ा था। Raja Ram Mohan Roy founder reform association known as the Brahmo Samaj was known as later known, ठीक है। तो सेम टू सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिला था। इसका कुछ एग्जांपल और भी है जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ये तो मात्र आपका SSC CGL का है, लेकिन अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसका भी सेम टू सेम जो आप मॉक में देते हैं वो आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप टेक्स्ट बुक के ईयरली पास प्रो से जुड़ सकते हैं मात्र मात्र पाँच सौ सत्ताईस रुपये में एक साल के लिए, कूपन कोड APG के साथ। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, कमेंट सेक्शन में भी पिन क्या रहेगा, तो आप लोग जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। एग्जाम से पहले मॉक टेस्ट और पी वाई पीज बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा।
तो सो फ्रेंड्स, वैकेंसी के बारे में आप लोगों को तो मालूम होगा ही कि आखिरकार आपका वैकेंसी कितना है। फिर भी अगर नहीं मालूम है तो यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आपका जो वैकेंसी है वो दोस्तों आपको तीन हज़ार सात सौ बारह वैकेंसी है, जो कि इस बार आपको देखने को है, जो कि सी एच एस एल में मिला था, ठीक है। साथ में बात करते हैं कि आपका अटेंडेंस इस बार का क्या रहा। तो आरटीआई के द्वारा जो आरटीआई किया गया उससे पता चला कि आपका जो फॉर्म है वो टोटल तकरीबन दो चौबीस के लिए चौंतीस लाख लोगों ने फॉर्म को फिलअप किया था। लेकिन चौंतीस लाख में से कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया, तो पचास परसेंट लोगों ने, पचास से बावन परसेंट लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है। तो एक डेटा लें तो सत्रह दूनी चौंतीस, ठीक है, तो सत्रह से अठारह लाख लोगों ने आपका सी एस एल दो हज़ार चौबीस टायर वन का एग्ज़ाम है जो कि दिया था, ठीक है। बाकी डिफ़िकल्टी लेवल की बात करते हैं तो डिफ़िकल्टी लेवल जो आपका था वो आपका मॉडरेट टू हार्ड था, इजी टू हार्ड बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, इजी टू मॉडरेट बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। बाद में आगे के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आपका पर जो सब्जेक्ट था जीके जीएस रीजनिंग मैथ, ठीक है, इंग्लिश, तो उसमें क्या डिफ़िकल्टी लेवल रहा और उसमें क्या आपका सेफ स्कोर रहा था, ठीक है। और बाद बाकी नॉर्मलाइजेशन की नॉर्मलाइजेशन की बात करते हैं तो अगर आपका एग्ज़ाम हार्ड शिफ्ट में रहा होगा तो अगर आपका एग्ज़ाम हार्ड शिफ्ट में रहा होगा तो आपका जो नॉर्मलाइजेशन है दस से बारह नंबर देखने को मिलता है। अगर आपका एग्ज़ाम इजी शिफ्ट में है तो आपको कोई भी नॉर्मलाइजेशन देखने को नहीं मिलेगा, आ, नहीं मिलेगा और हो सके तो आपका नंबर कट भी जाएगा, ऐसा भी कभी-कभी होता है, ठीक है। तो उसके लिए चिंता नहीं लेना है। दो चौबीस के कटअप से पहले हम लोग कुछ पिछले साल के कटअप के कटअप को देख लेते हैं, ज़्यादा नहीं, पिछले दो साल के कटअप को देखेंगे। उन दो सालों में सबसे पहले हम लोग पिछले साल यानी दो हज़ार तेईस के कटअप को देखते हैं। तो दो तेईस में जो आपका वैकेंसी देखने को मिला था वो आपको एक हज़ार सात सौ बासठ यानी कि सत्रह सौ बासठ वैकेंसी था, ठीक है। ये आपका ऑफिशियल कटअफ है जो आपको एसएससी के द्वारा रिजल्ट जब आता है उसमें जारी किया जाता है, उस समय का है, ठीक है। तो वहाँ पर जो यूआर का जो कटअफ गया था वो आपका गया था एक सौ तिरपन पॉइंट नाइन वन गया था यूआर का। एससी की बात करते हैं तो एससी का कटअफ गया था one thirty six point four one. ST की बात करते हैं तो एसटी का कटअफ गया था आपका one twenty four point five two. OBC की बात करते हैं तो ओबीसी का कटअफ आपका गया था one fifty two point two six. EWS की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस का जो कटअफ गया वो आपका गया था one fifty one point zero nine. और एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं तो उनका जो कटअफ गया था वो आपका एक सौ दो पॉइंट फोर सेवन गया था। ये आपका ऑफिशियल डेटा है, आप लोग मिला भी सकते हैं एसएससी की वेबसाइट पर जाकर, ठीक है। इसके बाद दो हज़ार बाईस यानी कि पिछले के पिछले साल के कटअफ की बात करते हैं तो वहाँ पर वैकेंसी आपका बिल्कुल दो चौबीस के तरह ही देखने को मिला था। हालांकि पाँच सौ वैकेंसी, पाँच सौ प्लस वैकेंसी कम था, लेकिन वैकेंसी था तीन हज़ार दो सौ बयालीस, ठीक है। वहाँ पर यूआर का जो कट ऑफ गया था वो आपको गया था one fifty seven point seven two.
एससी की बात करते हैं तो एससी का कट ऑफ गया था one thirty five one thirty five point four six. ST की बात करते हैं तो एसटी का कट ऑफ गया था one twenty five point seven nine. OBC की बात करते हैं तो ओबीसी का कट ऑफ गया था one fifty three point two five. और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ गया था one fifty one point zero two गया था, ठीक है। वहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं ई एस एम यानी कि एक्स सर्विस मैन का, तो उनका जो कट ऑफ गया था वह गया था 97.98, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका पिछले दो सालों का कट ऑफ है जिसको आप लोग देख सकते हैं और आप लोग खुद से अनुमान भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो 24 के कट ऑफ से पहले दोस्तों आपको बता दें कि हर सब्जेक्ट का कितना सेफ स्कोर रहा था, ठीक है। तो जनरल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो जनरल इंटेलिजेंस में का जो आपका एवरेज जो स्कोर रहा तेईस से पच्चीस नंबर तक रहा, ठीक है। तो कह सकते हैं कि ये आपका लेवल था जो कि इजी टू मॉडरेट था, ठीक है। वहीं पर बात करते हैं आपका जनरल अवेयरनेस का, तो उसका जो कट ऑफ, उसका जो सेफ स्कोर था 18 से 20 था, ठीक है। तो कह सकते हैं कि आपका मॉडरेट लेवल का जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछा गया। क्वांटिटी एप्टीट्यूड की बात करते हैं तो इसका जो कट ऑफ, इसका कट ऑफ नहीं, इसका जो सेफ स्कोर देखने को मिला वो आपको 20 से 23 नंबर तक देखने को मिला, या, यानी कि 20 से 23 क्वेश्चन सही है तो इजी टू मॉडरेट कर सकते हैं। वहीं पर इंग्लिश की बात करते हैं तो उन्नीस से इक्कीस और इसको हम लोग मॉडरेट की श्रेणी में रख सकते हैं, ठीक है। और ओवरऑल की बात करते हैं तो ओवरऑल आपका मॉडरेट टू हार्ड ये आपका सी एच एल दो चौबीस का एग्जाम रहा, जिसमें अगर आप चौरासी से लेकर सतासी क्वेश्चन सही कर रहे हैं तो आप एक सेफ स्कोर में हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं उस चीज़ का जिस चीज़ का आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि 2024 का एक्सपेक्टेड कट ऑफ का, जो कि वैकेंसी 3712 है, ठीक है। तो इसकी कट ऑफ की बात है तो यू आर का जो कट ऑफ है जो कि जाने की संभावनाएं नज़र आ रही है वो दोस्तों आपका 150 से लेकर 155 के बीच, ठीक है, यानी कि 150 से लेकर 155 के बीच अगर आपका नंबर आ रहा है, ठीक है। पहले आपको क्लियर कर दूं, ये नंबर आपका नॉर्मलाइजेशन का है, ठीक है, तो रो स्कोर का नंबर नहीं ऐड करना है इसमें आपको। अगर आपका नॉर्मलाइजेशन होकर 150 से 155 नंबर तक आ रहा है you are category से, तो आप लोग बेझिझक टायर टू की तैयारी है जो कि करना शुरू कर दीजिए। वहीं पर ई डब्ल्यू एस की बात करते हैं तो ई डब्ल्यू एस में आपका 144 से 148 नंबर के बीच अगर आपका आ रहा है वही नॉर्मलाइजेशन में, तो आप लोग तैयारी कर सकते हैं टायर टू का। ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी का जो कट ऑफ है आपका 148 से एक सौ बावन के बीच जाने की संभावनाएं नज़र आ रही है। वहीं पर एससी की बात करते हैं तो एससी का आपका 135 से 140 नंबर तक और एसटी की बात करते हैं तो 120 से 125 नंबर तक जाने की संभावना है जो कि देखी जा रही है। ये जो भी ये सभी जो नंबर है आपका नॉर्मलाइजेशन का है, ठीक है। तो आप लोग अपना अपना जो सेफ स्कोर है, जो अपना अपना जो रॉ मार्क्स है और कौन से शिफ्ट का था और आपका कैटेगरी कौन सा है, आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने का प्रयास कीजिएगा। और ये वीडियो आपको अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।